हेलो फ्रेंद्स हावर यू आल उमीद करता हूं सब लोग अच्छे होंगे अज फिर एक नया वीडियो में आप लोग को स्वागत है यह वीडियो मेरा घर का है मैं मास्रूम खेती किया हूं आप लोग को बताने जा रहा हूं किसे करना पड़ता है किसे होता है तो फर्स्ट चुना डाल देना परता है ताकि उसका जतना किटानू हो कितना बेक्टेरिया हो सब मर जाए और उसका बाद शाक के 70% सुखाना परता है सुखा के पैकेटिंग करना परता है पैकेट में एक दू तीन चारे से लेयार बनाते हुए उसमें गूटी जो मास्रूम का सीड होता है इसको डालना परता है डालकर उसको 10-15 दिन आप उसको अंध्यरा में रखना परता है उसका बाद इसे टांग देना परता है और 21 देश के बाद उसमें थातरा पानी छिरिखना परता है तब 28 देश तक लगभग ये मास्रूम निकल आता है तोड़ने के लिए रेडी हो जाता है तो इसको बहुत साफ सुत्रा मेंटेन करना परता है और नेट लगाना परता है ताकि मस्कीटों से या दूसरा कुछ किटान उसमें ना लगे तो देखिए मेरा मास्रूम हो चुका है और मैं आज इसको तोड़के दिखाऊंगा आप लोगों को तोड़ने का भी ए निकल जाएगा तो इसी तरह तोड़ना चाहिए इसको फास तोड़ा हूं दिखी उसका बाद इधर वाला भी तोड़ रहा हूं इसे पकड़के इसे घुमा दीजिए खुद निकल जाए गया इसी तरह मास्रूम का खेती होता है मैं घर पे अपना लगाया हूं क्या हूं त इसका मार्केट में भेलू बहुत ज्यादा है 410 तो 500 पर केजी है जो रोला होता है सुकहावला तो ज्यादा इसका प्राइस है क्यूंकि 10 kg रो मासरूम सुखाने से एक केजी लगबग सुखावला बनता है इसलिए उसका रेट बहुत है जाता है 2000 से 2500 केजी हो जाता है बाबू है मेरा तोड़ने के बाद वो फोटो कीचवाया है मेरा साथ महासरूम लेगे उसका बाद इसको मैं स्लाइस करूंगा चड़ा चड़ा स्लाइस करके इसको पेकेटिंग करना पड़ेगा यह दिखे में दो पेकेट बनाया हूँ